ये देखिए बना है ना एकदम दानेदार शादियों जैसा moong dal ka halwa. ठंड के मौसम में जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो एकदम हलवाई स्टाइल ट्रेडिशनल तरीके से इस मूंग दाल के halwa की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको ये बहुत पसंद आएगी। और इस halwa को आप चाहे तो 15 से 20 दिनों के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। साथ में वो सारे टिप्स और ट्रिक और एक सही माप शेयर करूंगी, जिससे कि अगर आप पहली बार भी halwa बना रहे हैं तो इसे बनाने में आपको कोई भी दिक्कत ना आए। तो चलिए बिना देरी की इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो शादियों जैसा हलवाई स्टाइल बहुत ही स्वादिष्ट moong dal ka halwa बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे 1 कप moong ki dal ली है। अगर आप वज़न में देखते हैं तो लगभग ये 200 ग्राम है। मेज़रमेंट के लिए घर की कोई भी एक कटोरी या कप को सेट कर लीजिए, उसी से हम सभी चीज़ों को नाप कर लेंगे। दाल को अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है, तो इसमें पानी डालकर हल्के हाथों से रब करते हुए दाल को लगभग 4 से 5 बार साफ पानी से धोकर साफ करेंगे, ताकि इसके ऊपर जो भी डस्ट वगैरह लगा हो वो पूरी तरह से निकल जाए। देखिए पानी का कलर चेंज होकर ये एकदम क्लाउडी सा हो चुका है। तो अब इसे फेंक कर दाल को मैंने 5 बार धो लिया है। अब इसमें ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर दाल को लगभग 3 से 4 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, ताकि दाल अच्छे से फूलकर सॉफ्ट हो जाए। मुझे यहाँ पे लगभग 4 घंटे हो चुके हैं और अब आप देखिए मूंग दाल अच्छे से फूलकर सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसमें जितना भी पानी है उसको फेंक कर दाल को पीसने के लिए एक मिक्सी के जार में डालेंगे। दाल को पीसने में दिक्कत ना आए, ये आसानी से पिस जाए, इसके लिए इसमें हम ज़रूरत के अनुसार सिर्फ 2 से 3 बड़ा चम्मच पानी डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। एक बार मिक्सी को चलाने के बाद ये जो बाकी का बचा हुआ मूंग दाल है वो भी मैंने यहीं पे डाल दिया है, ताकि एक बार में ही सभी दाल अच्छे से पिस जाए। अब जार का ढक्कन बंद करके मूंग दाल को हम बारीक होने तक पीस लेंगे। देखिए बहुत ही आसानी से दाल बारीक हो चुका है। इसमें दाल के खरे दाने बिल्कुल भी नहीं हैं, लेकिन अगर आप हाथों से छू कर देखेंगे तो आपको इसमें हल्का सा दरदरापन महसूस होगा। और ध्यान रखिएगा कि दाल को हमें ज़्यादा मोटा या फिर ज़्यादा दरदरा बिल्कुल भी नहीं पीसना है। दाल का ऐसे बारीक पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। अब halwa बनाने के लिए सबसे पहले एक भारी तले की कढ़ाई को गर्म करके इसमें हम घी डालेंगे। तो सेम कप से नाप कर मैंने यहाँ पे 1 कप घी लिया है। अगर आप वज़न में देखते हैं तो लगभग ये 200 ग्राम है। इसमें से थोड़ा सा घी को बचा लेंगे, जिसे कि हम बाद में डालेंगे।
देखिए घी मेल्ट होकर हल्का मीडियम गर्म हो चुका है। तो अब सबसे पहले इसमें हम सूजी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ा चम्मच सूजी लिया है। सूजी डालने से एक तो हलवे का स्वाद बढ़ेगा, साथ ही साथ दाल को भुनने में आसानी हो जाएगी। अक्सर मूंग दाल का हलवा बनाने वक्त ये शिकायत आती है कि दाल को भुनने वक्त दाल पूरा कढ़ाई से चिपक जाता है या फिर उसमें गुठली बन जाती है। तो इस ट्रिक से हलवा बनाइएगा, आपको दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आएगी। बस इतना ध्यान रखिएगा कि सूजी हमें बारीक वाली नहीं लेनी है, जो नॉर्मल मोटा सूजी आता है ना वही इस्तेमाल करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर सूजी को मैंने दो से तीन मिनट के लिए भुना है। देखिए सूजी के ऊपर हल्का हल्का कलर आने लगा है। तो अब इस स्टेज पे गैस को ऑफ करके पहले एक मिनट के लिए घी को हल्का सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसमें हम दाल का पेस्ट डालेंगे और बिना देरी किए इसे हम फटाफट घी के साथ मिक्स करेंगे। ध्यान रखिएगा कि अगर आप इसे छोड़ देंगे तो बहुत ही जल्दी मूंग दाल तले से लगने लगता है और फिर नीचे का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। तो इसे हमें बिना देरी किए फटाफट मिक्स करना है। देखिए बस थोड़ी देर में ही इसमें हमने जितना भी घी डाला था उसको दाल ने पूरी तरह से अब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब ये जो थोड़ा सा घी हमने बचा कर रखा था वो भी यहीं पे डाल देंगे। अब इस स्टेज पे गैस को फिर से ऑन करेंगे और ध्यान रखिएगा कि अभी गैस की फ्लेम को हाई या फिर मीडियम बिल्कुल भी नहीं करना है। एकदम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पहले इसे लगभग 10 मिनट के लिए भुनेंगे। दाल के पेस्ट को हमने गैस ऑफ करके घी को हल्का सा ठंडा होने के बाद डाला है, जिसकी वजह से देखिए इसमें गांठें बिल्कुल भी नहीं बनी हैं। एक एक दाना एकदम खिला खिला है। जैसे जैसे दाल की भुनाई होगी वैसे वैसे करके इसमें जितना भी घी है दाल उसको पूरी तरह से रिलीज़ कर देगा। लो फ्लेम पर मूंग दाल को भुनते हुए मुझे यहाँ पे पूरे 10 मिनट हो चुके हैं और अब आप देखिए धीरे धीरे ड्राई होकर मूंग दाल खिलने लगा है। इसका जो कलर है ना वो भी चेंज होने लगा है। घी को भी हल्का हल्का छोड़ने लगा है। तो अब इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ाकर लो टू मीडियम या फिर मीडियम पे करेंगे और ऐसे ही धीरे धीरे लगातार चलाते हुए इसे हम तब तक भुनेंगे जब तक कि इसमें से पूरा घी अलग नहीं हो जाता। अब जब तक इधर ये दाल भुनेगा दूसरी तरफ हम ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे। तो इसके लिए एक पैन को गर्म करके मैंने इसमें दो छोटी चम्मच घी डाला है। घी मेल्ट होकर हल्का गर्म हो चुका है। तो अब यहाँ पे मैंने बारीक कटे हुए बादाम, बारीक कटे हुए काजू और बारीक कटा हुआ पिस्ता डाला है। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं और जो भी पसंद नहीं है उसे पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। और इसकी जो क्वांटिटी है वो भी आप अपने पसंद के अनुसार कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। या फिर आप चाहे तो हलवा को बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बना सकते हैं, बिना ड्राई फ्रूट्स के भी ये मूंग दाल का हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है। इधर दाल को भी ज़्यादा देर के लिए छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, बीच-बीच में दाल को भी हम चलाते रहेंगे।
लो फ्लेम पर काजू बादाम को मैंने सिर्फ दो मिनट के लिए भुना है। देखिए इसके ऊपर हल्का हल्का बादामी कलर आने लगा है। अब इससे ज़्यादा डार्क बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तुरंत गैस को ऑफ करके इसे हम साइड में रखेंगे। इधर दाल को भूनते हुए मुझे यहाँ पे लगभग 25 मिनट हो चुके हैं और अब आप देखिए इसमें जितना भी मॉइस्चर था वो लगभग सूख चुका है। हल्का हल्का बादामी कलर भी आने लगा है। तो दाल को लगभग हम 10 मिनट के लिए और भूनेंगे ताकि इसका जो कलर है वो थोड़ा और डार्क हो जाए। दाल को सेकते हुए मुझे यहाँ पे लगभग 30 से 35 मिनट हो चुके हैं और अच्छे से सिकने के बाद देखिए दाल ने पूरा घी छोड़ दिया है। एक अच्छा सा कलर भी आ चुका है। अगर आपको मूंग दाल का हलवा थोड़े डार्क कलर में पसंद हो तो आप इसे पाँच से सात मिनट के लिए और भून सकते हैं। अब इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को थोड़ी देर के लिए ऑफ करेंगे और हलवा के स्वाद को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैंने इसमें 200 ग्राम Mawa डाला है। ये सॉफ्ट Mawa है तो कद्दूकस करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अगर Mawa हार्ड या फिर ड्राई है तो Mawa को पहले कद्दूकस कर लीजिए, उसके बाद इसमें डालिए ताकि ये आसानी से मेल्ट हो जाए और हलवा के साथ बराबर से मिक्स हो जाए। एक बार अच्छे से मिलाने के बाद अब इसमें हम पानी डालने की तैयारी करेंगे। ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम को अभी भी मैंने ऑफ रखा है ताकि इसका जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा डाउन हो जाए। इधर एक पैन में मिठास के लिए मैंने यहाँ पे सेम कप से नाप कर एक कप चीनी ली है। वज़न में देखते हैं तो लगभग ये 200 ग्राम है। सेम कप से नाप कर इसमें हम डेढ़ कप पानी डालेंगे। यहीं पे फ्लेवर के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा केसर के धागे, साथ में आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाला है। घर में है केसर तो ज़रूर डालिएगा और अगर नहीं है तो आप इसे बिना केसर के भी बना सकते हैं। अब गैस को ऑन करके बस इसे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे जब तक कि चीनी पूरी तरह से घुलकर पानी में उबाल नहीं आ जाता। ध्यान रखिएगा कि हमें यहाँ पे कोई तार वाली या फिर चिपचिपी चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनानी है। देखिए चीनी पूरी तरह से घुल चुका है और पानी में उबाल भी आने लगा है। तो अब गैस को ऑफ करके इसे हम हलवे में डालेंगे। अब एक बार फिर से गैस को ऑन करके फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हलवा को लगभग आठ से दस मिनट के लिए पकाएंगे या फिर जब तक कि अच्छे से पककर हलवा की जो कंसिस्टेंसी वो थिक नहीं हो जाता। सिर्फ दो से तीन मिनट में ही देखिए इसमें हमने जितना भी पानी डाला था उसको दाल ने पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है। तो लो फ्लेम पर हलवा को लगभग सात से आठ मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि हलवा अच्छे से पककर इसकी जो कंसिस्टेंसी वो थोड़ी और ज़्यादा थिक हो जाए। हलवा को पकाते हुए मुझे यहाँ पे लगभग छः से सात मिनट हो चुके हैं और अब आप देखिए हलवा दानेदार दिखने लगा है। किनारों से भी हल्का हल्का घी छोड़ दिया है। तो अब ये जो काजू बादाम को हमने फ्राई करके रखा है ना वो इसमें डालेंगे और एक बार अच्छे से मिलाने के बाद अब इसे ढक कर लो फ्लेम पर बस दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि दाल का एक एक कण अच्छे से फूल जाए।
दो मिनट हो चुके हैं और अब ये मूंग दाल का हलवा बनकर पूरी तरह से तैयार है। इसके दानेदार टेक्सचर को देखकर आप समझ सकते हैं ये हलवा एकदम Perfect बना है। खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रिज के बाहर आप इस हलवा को पाँच से सात दिन रखकर आराम से खा सकते हैं और अगर आप इसे फ्रिज में रखते हैं तो ये पंद्रह से बीस दिन भी ख़राब नहीं होगा। बस सर्व करने से पहले फ्रिज से निकाल कर हल्के से दूध के साथ हलवा को गर्म कर लीजिए, उसके बाद सर्व कीजिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ट्राई करने के बाद अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और अपने चैनल Shivani's kitchen को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने प्यारे प्यारे कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। तब तक अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा।